आज हम बनाने वाले हैं आलू और गेहूं के आटे से एक बहुत ही टेस्टी यूनिक रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया है, दो तीन इंच के अदरक को रफली कट करके डाल दिया है, चार पांच लहसुन की कलियां डाली हैं, दो हरी मिर्च को रफली कट करके डाल दिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। जार का ढक्कन बंद करें और मसाले को दरदरा पीस कर तैयार कर लें। तो ये देखिए इस तरीके का ये मसाला आपको तैयार कर लेना है। बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के ही पहले इसे ऐसे पीस कर तैयार कर लें। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ उबले हुए आलू। दो आलू को उबाल कर छील कर रफली कट कर लिया है, ये इसमें डाल दिए हैं। आलू उबले हुए हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिक्सी का जार बंद करेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके का पेस्ट आपको मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस पेस्ट को निकाल लेना है एक बाउल में और इसमें हम ऐड करने वाले हैं कुछ मसाले। तो आधा चम्मच इसमें डाल देते हैं नमक, आधा चम्मच इसमें जा रहा है अजवाइन, अजवाइन ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आधा चम्मच डालते हैं लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम यानी कि एक चौथाई चम्मच डालना है इसमें हल्दी पाउडर। इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच Garam Masala. ये होममेड है इसलिए मैंने थोड़ा कम ही डाला है क्योंकि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है और इसमें डाल देंगे आप गरम तेल। तो यहाँ पर दो चम्मच गरम तेल डाल दिया है, इससे जो नाश्ता बनेगा उसमें अच्छा क्रिस्प आएगा। अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को इसमें मिक्स कर लेना है। तो सारे मसाले हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये आलू का पेस्ट तैयार है। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है गेहूं का आटा। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप गेहूं का आटा। अब नाश्ता को बहुत ही अच्छा क्रिस्प देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच सूजी। अगर आप सूजी नहीं डालना चाहते तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अगर आप सूजी और चावल का आटा दोनों ही नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। केवल गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करें, इसका एक डो लगाकर तैयार करें। इसमें पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी, ऐसे ही इसका डो बन जाएगा।
जो डो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। अगर आपका डो ज़्यादा सॉफ्ट हो रहा है तो इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा और ऐड करें और इसे परफेक्ट कर लें। तो यहाँ पर देखिए अब आपको क्या करना है, सरफेस को ऑयल या घी लगाकर चिकना कर लेना है। तो यहाँ मैंने चॉपिंग बोर्ड लिया है, इस पर हल्का सा ऑयल लगा लिया है और जो डो हमने तैयार किया था वो मैंने इसके ऊपर रख लिया है। अब इसे आप चाहें तो हाथों से थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं या इस तरह बेलन से बेल सकते हैं। तो मैंने इसे बेलन से बेल लिया है और इसे हम मोटा ही रखेंगे, इसे पतला नहीं करना है आपको, ठीक है। तो मैंने इसे थिक रखा है काफ़ी। और अब आप क्या करेंगे, इसे कट करेंगे। तो पहले मैं इस तरीके से इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ और जो ये डो बचेगा ना इसे हम फिर से इस्तेमाल कर लेंगे। तो इसे अलग रख देते हैं और इसकी एक अलग से लोई तैयार कर लेंगे। और अब ये जो स्क्वायर है ना इसे मैं इस तरह पहले लंबाई में कट कर रही हूँ और फिर इसे इधर से भी हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसके टू पीस किए हैं इधर से और इस तरह ये बहुत ही अच्छी शेप आ चुकी है। कहीं से शेप थोड़ी सी बिगड़ रही है तो उसे ऐसे ठीक कर लें। जिस तरह बर्फ़ी के पीस होते हैं ना, इस तरह मैंने इसे थोड़ा थिक रखा है। अब यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और गर्म तेल में आपको ये नाश्ता डाल देना है। गैस का फ्लेम आपको लो टू मीडियम के बीच रखना है।
आपको फ्लेम हाई नहीं रखना है। अगर फ्लेम हाई रखेंगे तो ये जो नाश्ता है ना, वो बाहर से तो सिक जाएगा, अच्छा कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से ये कच्चा रह जाएगा। अंदर से अच्छे तरीके से ये कुक हो सके तो इसके लिए गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखें। एक डेढ़ मिनट तक एक तरफ से सिकने दें और उसके बाद आप इसे पलट दें। ये देखिए लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। अभी हमें इसे अलट पलट कर डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए अब इधर से भी इसे पलट दिया है। बहुत ही आसानी से झटपट बनने वाला टेस्टी नाश्ता है। इसे आप कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे आप सुबह Breakfast में या शाम को हल्की फुल्की भूख के समय कभी भी आसानी से तैयार कर सकते हैं। ये देखिए अलट पलट कर इसे फ्राई कर लिया है, कलर बहुत ही शानदार आ चुका है। तो बस इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस आ रहा है ना इसे देखकर आपके मुंह में भी पानी। तो फिर देर किस बात की, चलिए आप भी अपने किचन में और फटाफट से ये नाश्ता तैयार कीजिए। इस रेसिपी को आप चटनी या सॉस किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ कि नाश्ता अंदर से कैसा बना है। बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही टेस्टी है। अगर आपको आज की ये गेहूं के आटे और आलू की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। फेसबुक पेज को फॉलो करें।